जाएं दोसरों देने बात रगए अगर हम लोग मौझूद र समय में बात करें तो रितुराज गायकवार से जादा मेहनती जादा बतकिसमत खिलाडी शायद आपको नहीं में रितुराज गायकवार जिन्हों ने एक समय पर भारती टीम की कपतानी करी और कपतानी में काफी एच्छा प्रदर्शन भी किया, एक maturity दिखाई, रित्राज गायकवार जनकी कप्तानी में CSK ने पाच्वा नमबर हासिल किया, अगर वो RCB से एक और माच जीच जाते तो चौते नमबर फिनिश कर सकते थे, वो भी तब जब CSK काफी सारे main खिलाडी खेल नहीं रहते या फिर वर्ल्ड क्लास प्लेयर बनाती हैं, लेकिन उसके बावजूद में वो RCB को बतकिस्मत क्यों कह रहा हूं, मतलब कायदे से अगर हम बात करने हैं, तो RCB करने वाले batsmen हैं, लेकिन वो ना तो open कर रहे हैं, ना वो first down आ रहे हैं, बल्कि पिछले match में तो ये हो गया कि उनको च जिस टीम को जरूरत थी कि रुतुराज गायकवार चौते नंबर पर आएं, सवाल दिए, रुतुराज गायकवार के वारे में मैं इसलिए ये शीज़ बोल रहा हूं, क्योंकि मौशूदा जिम्मांबे के साथ जो सीरीज चल रही है, उसमें रुतुराज गायकवार स्कोरिंग रेट है, वो भी काफी शानदार है, मतलब 49 जो उनने स्कोर किया है, वो तो उनने 28 बॉल्स में किया है, वहाँ पर स्ट्राइक रेट उनको 175 का था, लेकिन इस सब के बावजूद भी रितुराज गायकवार को लेकर कभी भी कोई पॉस्टिफ बात सामने नहीं मतलब हम लोग कई सारे खिलारियों को देख रहे हैं, जिनको की टीम में स्टैब्लिश करने की पूरी-पूरी कोशिश की जा रही है, रिंको सिंग को भले ही वर्ल्ड कप में मौका नहीं मिला, लेकिन हम सब जानते हैं कि रिंको सिंग को कितरी ज़्यादा तगड़ी बैकि इंटेशन उनका काफी अच्छा रहता है, एक्जेक्यूशन उनका काफी अच्छा रहता है, लेकिन इस सबके बावजूद भी रितुराज को इंडिया A टीम या इंडिया की सेकंड टीम का मेंमर माना जाता है, कि जहां पर भी में खिलाडी नहीं जाएंगे, वहां पर रि के साथ में गेम दिखाते हैं, कई लोग हैं जो शुमन गिल के उपर आरोप लगाना हैं कि गिल ने जानमूज कर खुद को जाधा समय देने के लिए रितुराज गायकवार को बहुत नीची भेजा, क्योंकि रितुराज गायकवार सीधे कॉम्पूटीटर है शुमन गिल के जैसे ही जैस्वाल और अविशेख शर्मा तो अपने आप में ही है, बट अगर हम डारेक्ट किसी एक लेयर की बात करें जो कि इनको कमपीट कर सकता है, चाहे वो टेस्ट हो, वंडे हो या टीचुन टी हो, शुमन के लिए कमपीट कर सकता है तो वो रितुराज गायकवारी तो ऐसे में गिल की कप्तानी के ओपर भी सवाल उठे, यार ये तो सेलफिश पना हो गया, इस तरीके से तो नहीं करना चाहिए, और ये तो सरा सर गला थे और तरह तरह की बाते हैं यहाँ पर देखिए, बात यह है कि जब आप एक टीम के तोर पर खेलते हैं, जब आप एक ग्रुप के तोर पर खेलते हैं, तब आपको कहीं न कहीं सब चीज़े पीछे चोड़नी होती है, लेकिन रिदराज गायकवाल के केस में मुझको मनीश पांडे की याद आती है, मुझे दीपा खुड़ा की याद आती है, ये वो खिलानी है जिन्होंने भारत के लिए शु चान किशन की भी बात कर सकते हैं, जो डबल सेंचुरी मानने के बाद बाहर बैठे हैं, ऐसे में खिलाडियों का मनुबल तूटता है, खिलाडी के अंदर जो एक कंसिस्टेंसी की आनी शुरू होती है, कई न कई वो बुच्छती है, शिवम दुबे, रिंकू सिंग इन लो रहेगा तो रुदराज क्या करेगा या, कहीं हम लोग इस भीर बढ़के में एक बड़िया खिलाडी को खोना दे, यह बड़ा सवाल पबलिक के जहन में मौझूद है, क्योंकि अगर आप देखें तो एक बड़ा खिलाडी बताता है कि मैं मैच को खतम कर सकता हूं, उनों म प्राक्टिसेश चल रहे हैं, देखते हैं अब इनको लेकर क्या कुछ होता है, क्योंकि जवाब तो भई हर कोई मांगी रहा है, क्या कहना चाहेंगे आप लोग इस बारे में कमेंट शिक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा, मेरे इस वीडियों के लालतना ही, जाए जाएगे जाएगे जवागे जवाएगे लोग जाया है, चाहे हैं या इंजयों।